और नेक आमाल इक्तियार कर लेते हैं अन्ना लहुम जन्नातिल तज्रीमिल तथिल अन्हार हैलो फ्रेंट्स वेल्कम बाग टू आर चैनल इलाही रेक्शन्स मेरा नाम है आमन प्रीत कौल और मेरा नाम है नेहा और आज हम लेकर आएं एक बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो तो हम आज करने वाले हैं रियाक्शन लाइफ इन जन्हा बाइ इंजीनियर मौमध अली मिर्जा तो हम इनकी पहले एक वीडियो कर चुके हैं जो कि हमने करी है तो प्लीज आगे उस वीडियो को देखना तो शुरू करते हैं आज की इस इंट्रस्टिंग सी वीडियो को और मैं बहुत जादा एक्साइटी दूँ क्यूंकि इस चैनल कर ये मेरी पहली रियाक्शन वीडियो है और मैंने बहुत कुछ सुना इनके बारे में कि ये बहुत ही बड़े पाकिस्तानी स्कॉलर है और कमेंटेटर है तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को तो चलिए शुरू करते हैं और आए नबी असलाम आप खुश्खबरी दे दीजिए उन लोगों को के जो बात माल लेते हैं यानि इमाल ले आते हैं और नेक आमाल इक्तियार कर लेते हैं के उनके लिए बागात हैं जिनके नीचे नहरे बैती होंगी कुल्लमा रुजिकू जब कभी भी उन्हें रिस्क दिया जाएगा उस जन्नत में मिन हा उन बागों में से कोई फल रिस्क की शकल में उनको जब पेश किया जाएगा एल जन्नत को जन्नत में जब कोई फ्रूट दिया जाएगा वो कहेंगे ये तो वही है जो हमें इससे पहले दुनिया में भी दिया जाता था हलाके वो उनको उससे मिलता जुलता फरूर दिया जा रहा होगा एक्जेक्ट नहीं होगा मिलता जुलता इसलिए दिया जाएगा कि इनसान की एक नेचर है दुनिया में भी आप देख लें आप किसी दस्तरखान पर बैठे हो तो सबसे पहले उस चीज़ को हाट डालते हैं जिसके साथ आप मानूस हो आप किसी खलीमे पर भी जाते हैं तो आपके सामने गया ऐसी जी वो गरीब डिश आ जाये तो आप उसके रिस्क नहीं लेते हैं खाने का कि पता नहीं क्या जायका हो उल्टा प्लेट बरके बैठ जहूँ और इस दुरान जो मैंने खाना था वो ख़तम ही हो जाए यह भी चांस होता है तो इनसान मानूस उस चीज़ के साथ था जो पहले उसने उसको एक्स्पिनिस किया हो यह लट तरह नहीं इनसान की नेचर रखी है तो जन्नत में भी अब्तदाई महमान नवाजी के तोर पे जन्नतियों को वो रिस्क दिया जाएगा जो दुनिया में वो एक्स्पिनिस कर चुका है आम, केला, हना, सेब, जो हमारे एक्स्पिनिस में अब देखने में तो वो फ्रूट देखने में तो वैसा ही होगा तो ओ खाने से पहले ही बात करेंगे कि तो यह वोई चीज़ है एथे भी आके कोई कुछ लेकिन नदा अखमाएगा कि उसकी तरह का होगा लेकिन वैसा नहीं होगा अब अन्वर अटॉर का जाइका और एक देशी आम का जाइका बराबर हो सकता है देखने में तो दोनों एक जितने होते है शक्लो सूरत भी मिलती जुलती होती है लेकि जमीन इसमान का फरक है टेस्ट में इसी तरीके से चौणसे का टेस्ट हो यकिसी दूसरे आम आम का वो बराबर नहीं हो सकता है तो ये तो दुनिया में लाँ ने इतना फरक रखा हुए तो आखरत में जो आम दिया जाएगा वो दुनिया वाला आम नहीं होगा हाँ शक्लों सुरूद में जरूर मिलता है जलता होगा लेकिन उस आहम की तो क्या बाइड़ी अल्ह तरह जन्नत में हमें अपने महभूस सल्दाओ लिए वालिए वालिए सल्द का प्रोस नसी फर्माएं आमें वलहुम फीहा अजवाजुम मुतहहरा और वहाँ पे होंगी उनके लिए पाकीजा बीवियां पाकीजा बीवियां दुनिया की बीवियां भी और जन्नती हुरे भी वो आके चलके जिकर आ जाएगा इस हवाले से अच्छा जन्नत में जितनी भी नहमते हैं ना उनमें जो यह डॉमिनेट नहमते हैं उनका कुछ ना कुछ हिस्सा अल्ला ने दुनिया में इस हवाले से रखा है कि इन्सान उस नहमत को एक्सपिरियंस कर से लेकिन उसमीन इसमान का फरक है लेकिन किसी दरजे में एक्सपिरियंस करवाया गया है और एक्सपिरियंस करवाया गया है तो तब ही उन चीजों में अट्रैक्शन है अगर अट्रैक्शन नहीं होगी तो उसके लिए तक हो दोगों करेगा तो इसी तरीके से यानि जो एक अल्ला तरह ने सेक्स का जजबा रखा है इनसान के अंदर उसका एक्स्पिनियस दुनिया में किसी फार्म में करवाया तब ही जन्नत की हुरों का लालेश दिया जा सकता है और इस तरीके से जो फूर्ट है उसका जाएका दुनिया में रखा है जब ही जन्नत की फूर्ट का आपको लालेश दिया जा सकता है बाकी तो बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि अल्ला तरह ने जन्नत में वो निमते तयार कर रखी हैं जो ना किसी आँक ने देखी ना किसी काम ने सुनी ना कभी किसी के दिल पे भी उसका गुमान हो उन्ध मेजने को ये सिर्फ मुत्शाबहात हैं मिलती जूलती चीजेएं दुनिया में सिर्फ बात समझाने के लिए और दुनिया की ने ने तो फ़ना होने वाली हैं लेकिन इन ने ने मतों के साथ आ रहे वहुम फीहा खालिदून वो रहेंगे हमेशा हमेशा हमेशाँ ना हतम होने वाली नेमते अच्छा दुनिया में कोई बड़े से बड़ी भी नेमत है ना वो अच्छी इंसान को लगती है लेकिन जैसे ही उसके छूट जाने का ख्याल आता है तो दिल के उपर गम का गलबा हो जाए और जन्नत में गम नहीं है इसलिए जन्नत में हमेशा की नेमते है सही मुस्ते में एक अधीस है जब जन्नती जन्नत में दाखिल होने लगेंगे तो उनको एक नदा की जाएगी जाते ही खुशकबरी बिलेगी तुम्हारे लिए मुबारक है आज के बाद तुम्हे कभी बौत नहीं आएगी तुम हमेशा जिदा रहोगे आज के बाद तुम्हे कभी बदहाली नहीं आएगी तुम हमेशा खुशहाल रहोगे आज के बाद तुम्हे कभी बढ़ापा नहीं आएगा तुम हमेशा जवानी रहोगे और आज के बाद अल्ला तुम से कभी नराज नहीं होगा हुएशा राजी रहे यानि दुनिया में तो सबसे बड़ी एहल एमान के लिए टेंशन ही यह यह दे कि मैंने यह किया तो नराज नहीं हो जाए जन्नत वो जगह है जहां कुछ भी कर ले अल्ला नराज नहीं होगा हर वो चीज जो दुनिया में सरी जर्म थी वह आंजा के वो जर्म नहीं देगी दुनिया में मर्द के लिए सोना पहनना हराम है और जन्नत में सोने के कंगन बना जैगा रेश्फम का लिवास बना जागा कुरान पाक में आता है बुखारी मुस्निक में दरजनों आदीश हैं जिसे शोग हो तो मिश्कात अलमसाभी की तीसरी जिल्द में जन्नत वला चैप्टर बढ़ ले तो आपको अंदादा होगा कि जन्नत में अल्ला तरह क्या कुछ रखा है इसान की लेकिन ये बात अपनी जगा है एक हकीकत है कि जन्नत मौचना बड़ा मुश्किल है ये सबसे बड़ा अलमी है ये तो बाब्बों ने आपको एक खुदा का तारूफ करवाया ना कि जन्नत तो अपनी जेवी जाए किताबें ये नहीं बताती है किताबें कुछ और ही बताती है सही मुस्लिम में हदीस है कि अल्ला तरह ने जन्नत को नागवार चीजों से ढाब रखा है यानि जन्नत तक पहुचने के लिए के नागवार चीजों से आपको बज़रना पड़ेगा फिर जन्नत आएगी और जहन्नम को अल्ला तला ने खुशनुमा चीज़ों से ढाब रखा है यानि हर अट्रेक्ट फुल चीज दोज़क की तरफ लेके चली जाएगी नागवारी तो है ना यानि रोजाना पांच वक नमाज पढ़ना दुनियावी तोर पे एक तरद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् आप जो अपनी मर्जी के मताबि कोई भी काम करते जाएं वो सीधा आपको दोज़ा की तरफ ले जाएगा जो आप अपनी मर्जी से करेंगे और जो अल्ला की मर्जी से करना पड़ता है उसमें तरद्द्द तो है जारा उन नफस के खिलाफ है ये मुस्लिफ शेव की हदीस कमाल हदीस है कि जन्नत नागवार चीज़ों से ढापी हुई है और जहन्नम खुशनमा जीज़ी इसकी एक्स्प्लेनेशन जामें तिरमजी में सुन अबी दाओद में सुनन निसाई और इबने माजा में है कि जब onna ने जन्नत को पैदा किया तो अज़ा जिबरेईल आश्मा से कहा कि जाएँ जन्नत को जाके विजट करें कि मैंने कैसी रहने की जगा है जब अधर जिबरेईल आश्म जन्नत गए और उसकी पूप सूरती देखी तो अल्ला तरह ने का जिब्रेव कैसा पाया जन्नत को अल्ला तेरी की इज़त की कस्फ वोई बंदा ऐसा नहीं होगा जो इसमें जाने के लिए जान धड़की बाजी न लगा दे क्या जबर्दश जगा तुन्हें बनाई है अल्ला ने परमाई आच्छा अल्ला तरह ने जन्नत को नागवार चीज़ों से ढामती है कि मुस्लिफ शीर्फ की एदिश और का आप जाके जन्नत को देखो जब वो देखके है तो उन्में का तेरी इज़त की कसम मुझे नहीं लगता कोई बना जन्नत में जाने में काव्याब होना इतना मुझे है सर ये है किताबों का खुडा यह गते नहीं जनाव एक दफ़ा भी पढ़ लिया एक दफ़ा भी पढ़ लिया एक फेरे ही लगे लगे और सुर्फ उर्कान में लगता है कि जहन्नम हमेशा रहने के लिए भी बुरी जगह है और एक लुम्हे के लिए रहने के लिए भी बूरी जाए आप लाग कहते हैं के फैरा लगी आथ यह फैरा भी इसलिए हम कहते हैं के हमने कभी इस फैरे को इमेजन नी किया आपको इधरी बैठे-बैठे मैजन करवा देते हैं अगर किसी शक्त को एक कहा जाए कि एक फजर की नमाज छोड़ने पे आपको फजर से जोहर तक एक ऐसे कमरे में वक्त गुजानना पड़ेगा जो दस भी दस फिंट का होगा उस पे सो कॉबरा सांप होंगे सो बिच्चू होंगे सो अज़धे होंगे लेकिं सिर्फ फजर से जोड़ दापास तो कोई इमेजन भी कर सकता है और इस सांपों तो आप मार भी सकते है जहन्नम के सांप के बारे में कोई सोच भी सकता है क्योंकि हमने इमेजन भी किया होता इसलिए एक फेरे की बात करने और ये तो बहुत बड़ी मैंने मिसाल दिया अगर किसी शक्स को का जाए ना कि फजर की नमाज चोड़ने पर फजर से जोड़ तक आपको सिर्फ एक मुंबती का चोटा असा जो फेम होता है उसके पर यू हात रखना पड़ाएगा वजर से जोड़ता सब दस सब्स के लिए नी कृजर से जोड़ता है वाव यह क्या विडियो थी मतलब मजा इसी वीडियो क्योंकि क्या था कि उन्हों ने बहुत ही जटे मुझा जदे करना मसम देखते ही मोग में आपना इसे साथ वह बहुत लाए्ट जटाएगा है वो Tay कुरान में क्या लिखा हुआ है और उसके बाद थ को हिंडियर अहिंडी जदी इको में भील्क बाता है दो इतने गो ़ाक लो कि सुनके ऐसा लग रहा थे कि बस वो बोलते है और हम सुनते रहे और कुछ ऐसी बाते जो उनों ने बताई कि किस तरीके से उनों ने जननत को ढखा हुआ है तो वाकी में बहुत तारीफे लाइफ बाते थी तो सबसे अच्छे कीज मुझी कि यह लगी कि उनने कंपारिजन ब तो समझा तो वो बच्चा भी समझ सकता है कि मुझा बताना चाहिए क्या समझाना चाहिए और सबसे बड़ी बात की वही बात है मलब अब जो बात भग्वान में बोलिये जो बात रभ ने बोलिये या लाने बोलिये मुझकिल है पर उसका end result अच्छ है आप उस रस्ते पे पर मान के चलो कि उसका end result अच्छ है तो बस यह है मुझे तो इस वीडियो से यही अच्छा लगा यही सीखने को मिला बिल्कुल के बात बिल्कुल सच है कि भगवान ने जो रस्ता बनाया है वो मुश्किल जरूर है लेकिन उसका अंत बहुत खुबसूरत है तो अगर हम इ और बैम के बात कि अदेमें समय का इंद्ध education साथ में अच्छ लगा तो प्लीज वीडियो को करके जाना और अपने थोट्स हमें कमेंट सेक्षण में बताना कि आपको कैसी लगी और और अइसी कोई बीडियो देखना चाते है कुछ आपके recommendations प्लीज हमेंें सेक्शन में बताना और चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब करके जाना हमें चैनल पे इस ताइम आपके सबूर की बहुत जरूरत है और हम मिलेंगे आपको एक नए वीडियो के साथ गुद आपके बाई